प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे D को ज kab पढ़ा जाता है। D को ज kab पढ़ा जाता है। देखिए, यदि किसी शब्द में D के बाद यू आर ई, यदि किसी शब्द में D के बाद U R E, I E R, E U R, U A T E, U A L इनमें से कोई भी आता हो वहाँ पर D को ज पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए आपके सामने है, देखिए एस ओ को सो पढ़ा जाएगा, एल को लो पढ़ा जाएगा, जबकि यहाँ पर इस शब्द के अंत में यू आई ई आ रहा है तो हम ऐसी स्थिति में D को ज पढ़ेंगे, तब इसका संपूर्ण उच्चारण हो जाएगा सोल। D को ज पढ़ा जाएगा सोल्जर। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर पी आर ओ को हम पढ़ेंगे प्रो। ठीक उसी प्रकार सी ई को प्रो सी और D D U R E अर्थात यू आर ई शब्द के अंत में आ रहा है, U U R E, U R E शब्द के अंत में आ रहा है तो यहाँ पर D को ज पढ़ा जाएगा, तो तब यहाँ पर प्रोसीजर हो जाएगा। सोल्जर का अर्थ होता है फौजी अर्थात सैनिक, जबकि प्रोसीजर का अर्थ होता है प्रक्रिया। अब इसकी परिभाषा पर चलते हैं। देखिए, D को ज kab पढ़ा जाता है। यदि किसी शब्द में D के बाद U R E, I A R, E U R, U A T, U A L हो तो D को ज पढ़ा जाता है। उदाहरण के लिए यहाँ पर देखिए एस ओ एल डी शब्द के अंत में I R E आ रहा है तो यहाँ पर D को ज पढ़ा जाएगा, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होगा सोल्जर। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर इस शब्द के अंत में यू आर ई है तो यहाँ पर डी का उच्चारण जो हो जाएगा, तब इसका संपूर्ण उच्चारण होता है प्रोसीजर। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.